हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Padho Dil Se। आज हम डिस्कस करेंगे इंग्लिश के Lesson Plan के बारे में। टॉपिक हमारा रहेगा interjections। जब भी आप कोई Lesson Plan बनाते हैं सबसे पहले आपको जनरल इन्फॉर्मेशन फिल करनी होती है, जैसे lesson number, pupil teachers roll number, class, subject, topic, name, date, period, duration of period. इसके बाद आपको लिखना है जनरल एम्स, ये आपके सब्जेक्ट रिलेटेड होते हैं, इसमें आप फोर टू फाइव पॉइंट लिख सकते हैं। इसके बाद आता है स्पेसिफिक एम्स, ये आपके टॉपिक रिलेटेड होते हैं, इसमें भी आप फोर टू फाइव पॉइंट लिख सकते हैं। इसके बाद आपको लिखना है teaching aids, chart, black board, duster, chalk, pointer, flash card, E T C. Previous knowledge, जब भी आप कोई टॉपिक स्टार्ट करते हो उससे पहले आपको स्टूडेंट्स की प्रीवियस नॉलेज को चेक करना होता है। उसके लिए आपको एक टेबल बनाना होता है जिसमें serial number, pupil teacher activity, student activity लिखना होता है। प्यूपिल टीचर एक्टिविटी में आप जो भी क्वेश्चंस पुटअप करते हो वो आपको यहाँ पे लिखने हैं, और स्टूडेंट्स एक्टिविटी में स्टूडेंट्स का रिस्पॉन्स लिखना है। लास्ट में जब प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन हो जाता है स्टूडेंट्स के लिए, उसके बाद आपको अनाउंसमेंट कर देनी है टॉपिक की। Today we will study about interjections and its types. Presentation, presentation के लिए भी आपको एक टेबल बनाना होता है जिसमें सीरियल नंबर, टीचिंग पॉइंट्स, इसमें आपके मेन पॉइंट्स आ जाएंगे। प्यूपिल टीचर एक्टिविटी, आप कैसे इस टॉपिक को एक्सप्लेन कर रहे हो वो आपको यहाँ पे लिखना है। स्टूडेंट्स एक्टिविटी, स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं आपको वो यहाँ पे लिखना है। Black board work, teaching aids, आप ब्लैक बोर्ड पर क्या काम कर रहे हो और कौन से टीचिंग एड्स यूज़ कर रहे हो वो आपको यहाँ पे लिखना है। Okay, definition of interjection with example, the pupil teacher will explain the definition and example on the black board. Black board पे एक्सप्लेन की है इसलिए आपको ब्लैक शीट पे लिख के यहाँ पे पेस्ट करना है। Types of interjection, the pupil teacher will explain the different types of interjection with the help of teaching aid. Chart, chart की हेल्प से एक्सप्लेन किया है इसलिए आपको उसका मिनिएचर फॉर्म यहाँ पर पेस्ट करना है। Types of interjection, students will listen attentively and note down in their notebook. Students क्या कर रहे हैं, स्टूडेंट्स इसको ध्यान से सुन रहे हैं और अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर रहे हैं। अब आपको टाइप्स को एक्सप्लेन करना है। इंटरजेक्शंस फॉर ग्रीटिंग्स, आप एग्जाम्पल्स को फ्लैश कार्ड की हेल्प से एक्सप्लेन कर सकते हो। Interjection for happiness, interjection for attention, interjection for approval, interjections for surprise. Examples यहाँ पे लिख के पेस्ट कर दिए हैं। Interjections for sorrow, interjection for shock, interjection for anger.
अब आपका यहाँ पर टॉपिक खत्म हो गया है। इसके बाद आपको लिखना है जनरलाइजेशन। इसमें आपको देखना है स्टूडेंट्स को कितना ये टॉपिक समझ में आया है। रिकैपिचुलेशन, ये एक तरह की क्विक रिवीजन होती है, आपको topic related questions put up करने हैं स्टूडेंट्स से। लास्ट में आपको स्टूडेंट्स को होमवर्क देना है। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, इस पर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।